नमस्कार, darsh news में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं प्रीति दयाल आपके साथ। देखिए, शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak का डंडा अब तक शिक्षकों से लेकर शिक्षा विभाग के अधिकारियों और पदाधिकारियों तक चल चुका है, लेकिन अब एक्शन लेने की तैयारी है टोला सेवकों और तालीमी मरकज पर। क्या कुछ पूरा मामला है, हम आपको विस्तार से बताते हैं। बता दें कि 15 अप्रैल से ही सरकारी स्कूलों की छुट्टियां हो गई है, लेकिन मिशन दक्ष संचालित किए जा रहे हैं। मालूम हो कि मिशन दक्ष के तहत जितने भी कमजोर बच्चे हैं उन्हें शिक्षा प्रदान की जा रही है, यानी कि उनके लिए स्पेशल क्लास लिए जा रहे हैं, जिसको लेकर के बच्चों के साथ-साथ शिक्षकों को भी स्कूल में दो घंटे सेवा देनी पड़ रही है। आपको बता दें कि सुबह के आठ बजे से लेकर दस बजे तक बच्चों की कक्षाएं संचालित होती है, लेकिन इस दौरान आपको बता दें कि अधिकारियों को स्कूलों के निरीक्षण का भी आदेश दिया गया है, जिसमें अब बड़े कई सारे खुलासे हुए हैं। दरअसल साफ तौर पर एक ये खुलासा हुआ है कि मिशन दक्ष में जो बच्चों की स्कूलों में उपस्थिति है वो केवल छियासठ प्रतिशत ही है, जिसको लेकर के शिक्षा विभाग ने अपनी गंभीरता जताई है, अपनी चिंता जताई है, जिसके बाद अब एक्शन लेने की तैयारी है। जी हां, आपको बता दें कि शिक्षा विभाग से लेटर जारी कर दिया है और साफ तौर पर अब तैयारी कर ली गई है सेवा टोल को और तालीमी मरकज पर। क्या कुछ लेटर में लिखा है, हम आपको विस्तार से बताते हैं। दरअसल लेटर में साफ तौर पर लिखा गया है कि अपर मुख्य सचिव शिक्षा विभाग बिहार पटना द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में उनतीस तारीख को पटना जिला के मिशन दक्ष एवं स्पेशल क्लास के छात्र छात्राओं की उपस्थिति की समीक्षा में विगत पंद्रह दिनों में मात्र छियासठ प्रतिशत औसत उपस्थिति देखी गई, जो कि खेदजनक है। अतः उक्त के आलोक में निर्देश दिया जाता है कि मिशन दक्ष एवं स्पेशल क्लास के छात्र छात्राओं की उपस्थिति शत प्रतिशत करने हेतु अविलंब यथावश्यक पहल करें और इसके साथ ही गूगल शीट पर अपडेट भी करना सुनिश्चित करेंगे। इस कार्य में टोला सेवक, तालीमी मरकज और की सेवा तत्परता से लें। यदि टोला सेवक या फिर तालीमी मरकज सहयोग नहीं करते हैं तो उनके वेतन कटौती की भी अनुशंसा करें। तो साफ तौर पर जो एक्शन है अब टोला सेवकों पर लिया जाना है।
आपको बता दें कि टोला सेवक और तालीमी मरकज ही वे होते हैं जिनके पास बच्चों को स्कूल लाने की जिम्मेदारी होती है, जिसको लेकर के साफ तौर पर लेटर में जिक्र किया गया है कि अगर बच्चों की उपस्थिति स्कूलों में बढ़ानी है तो खास करके उनकी मदद ली जाए, लेकिन अगर उनके ओर से मदद नहीं मिल पाता है तो उनके वेतन में कटौती की जाएगी। साफ तौर पे बता दें कि शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK pathak हमेशा की तरह फुल एक्शन मोड में है और अगर कहीं भी उन्हें लापरवाही दिखती है तो वे अपना एक्शन लेने से नहीं चूकते हैं। ऐसे में अब उनके निशाने पर सेवा टोलक और तालीमी मरकज भी आ गए हैं। अब देखना होगा कि आगे किस प्रकार की गतिविधियां होती है। तो फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्द सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ ही अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें।